हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel learn with hukum patel में। चलिए तो फिर एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। इस क्लास में हम आप लोगों के लिए एग्जाम से पहले एक बहुत ही बढ़िया एक modalpaper लेके आए हैं। इस क्लास में आपको जितने भी सब्जेक्ट्स है आपके पेपर में, उन सारे सब्जेक्ट्स के सारे क्वेश्चंस को अच्छे से डिस्कस करेंगे। ये जो modalpaper है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम से पहले इसको देखकर जरूर जाइए, क्योंकि हो सकता है इसमें से कुछ क्वेश्चंस आपको देखने को डेफिनेटली मिल जाए। अगर दो तीन क्वेश्चंस भी आपको इस modalpaper से देखने को मिल जाते हैं तो आपका इस वीडियो को देखना ना सार्थक हो जाएगा। जैसा कि आप सबको पता है, आपके बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के प्रश्न आते हैं, तो उसको सबसे पहले देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, देखिए, निम्न में से कौन सा नियम यह सुझाव देता है कि शरीर के विभिन्न अंग विकास के विभिन्न चरणों से भिन्न भिन्न दरों में विकसित होती है। देखिए जितने भी क्वेश्चंस हो गए ना, वो सारे क्वेश्चंस बहुत ही अच्छी स्टैंडर्ड से सेट किया गया है और सेलेक्टेड क्वेश्चंस ही लिए गए हैं जो कि एग्जाम की से इंपॉर्टेंट होगा, है ना। इस क्वेश्चन का आप आंसर आप लोग सोचिए क्या बोला जा रहा है। देखिए एक बार और, निम्न में से कौन सा नियम यह सुझाव देता है कि शरीर के विभिन्न अंग विकास के विभिन्न चरणों में भिन्न भिन्न दरों से विकसित होते हैं। कौन सा ऐसा नियम है जो यह सुझाव देता है कि शरीर के जो विभिन्न अंग है, जो अलग अलग अंग है ना, वे विकास के विभिन्न चरणों से भिन्न होते हैं, ठीक है, उनका जो विकास होता है वो। तो ये वाला जो नियम है, अगर इसको हम देखेंगे तो विकास एक आयामी होता है, विकास सतत होता है, विकास एक दिशी होता है, नहीं, विकास की दिशा अधोगामी एवं शीर्षगामी होती है। ये वाला जो नियम है ना, ये शूट करता है इस लाइन को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टू को। निम्न में से कौन सा सृजनकर्ता का अनिवार्य लक्षण है? सृजनकर्ता का अनिवार्य लक्षण कौन सा है? सृजनकर्ता मतलब जो सृजनात्मक विचारधारा वाले बालक है ना, तो सृजनकर्ता का अनिवार्य लक्षण ना अपसारी चिंतन होता है। अपसारी और अभिसारी चिंतन, I hope आपने पढ़ा होगा। अपसारी चिंतन मतलब ना खुली दिमाग या खुली बुद्धि के चिंतन वाले जो बच्चे होते हैं, ठीक है, जिनके चिंतन जो प्रक्रिया होती है, चिंतन क्षमता होती है ना, वो बहुत विस्तृत या वाइड होती है, उस, उसको अपसारी या सृजनात्मक चिंतन वाले बालक बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए शिक्षा का प्रावधान क्या कहलाता है? तो विशेष स्कूल, एकीकृत स्कूल की समावेशी शिक्षा है ना, तो समावेशी शिक्षा कहलाता है, आप सबको पता होगा, विशेष आवश्यकता वाले बालकों के लिए जो शिक्षा का प्रावधान है वो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षक की भूमिका क्या है? शिक्षक की भूमिका क्या है? अधिनायकी है, अनु, अनुमति परक है, सुविधादाता है कि सत्तावादी है? तो सुविधादाता, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है ना, जो शिक्षक की भूमिका होती है ना, वो एक सुविधादाता के रूप में होती है या मार्गदर्शक के रूप में भी हो, मार्गदर्शक भी आता है कई कई ऑप्शन में, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। शैशवावस्था की विशेषता नहीं है, शैशवावस्था की विशेषता नहीं है, कौन नहीं है शैशवावस्था की विशेषता? शारीरिक विकास की तीव्रता, दूसरों पर निर्भरता, नैतिकता का होना और मानसिक विकास में तीव्रता। तो अगर आप देखेंगे ऑप्शन नंबर थ्री को ना, तो शैशवावस्था में नैतिकता का भाव होता है, है ना। किसका भाव होता है? नैतिकता का भाव होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स को। देखिए सारे क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे, कोशिश करेंगे कि सिंगल वीडियो में पूरा 150 क्वेश्चन कवर हो जाए। शारीरिक विकास का क्षेत्र क्या है?
स्मृति, अभिप्रेरणा, समायोजन, ये तो शारीरिक विकास से संबंधित नहीं है, जबकि जो स्नायुमंडल है ना वो शारीरिक विकास का क्षेत्र के अंतर्गत आएगा, स्नायुमंडल, ठीक है। स्मृति, अभिप्रेरणा, समायोजन ये बौद्धिक विकास से संबंधित है, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत नहीं है? निम्न में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत? तो बुद्धि के सिद्धांत आप लोगों ने पढ़ा है, एक तत्व, द्वितत्व, प्रत्ययगमन और बहुतत्व, तो चारों में से कौन सा नहीं है? तो ए, बी और डी आपने पढ़ा होगा, सी बुद्धि के सिद्धांत के अंतर्गत नहीं आता, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला चलते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में 6 से 14 आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार शामिल है? निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की अगर हम बात करते हैं तो वो ना अनुच्छेद 21 में शामिल है, आप लोगों को पता होगा, अनुच्छेद 21 में, इसको याद कर लेंगे आप, है ना। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा सीखने के मुख्य नियमों में शामिल नहीं है? सीखने के मुख्य नियमन नियमन है ना, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, बहु अनुक्रिया का नियम कि प्रभाव का नियम, चारों में कौन सा सीखने के नियम में शामिल नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी अगर आप देख रहे होंगे बहु अनुक्रिया का नियम ना सीखने का नियम नहीं है, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा कि जो ये बहु अनुक्रिया का नियम बताया है वो कोई सीखने का नियम नहीं है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बच्चों में सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेंथ को आप देखिए, बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक है, तो आर्थिक तत्व, सामाजिक परिवेश जन्य तत्व। तो देखो सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले सबसे अच्छा कारण, आप इसमें कोई दो ऐसा कुछ तो दिया नहीं है, तो अगर चारों में देखें ना तो सबसे अच्छा हमारा आंसर होगा सामाजिक परिवेश जन्य जो तत्व होते हैं, है ना, सामाजिक परिवेश जन्य जो तत्व होते हैं ना, वही कारण होते हैं किसी चीज़ का सामाजिक विकास को प्रभावित करने का, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, जेंडर क्या है? जेंडर क्या है? क्वेश्चन नंबर इलेवंथ अगर आप देखेंगे तो जेंडर एक आर्थिक अवधारणा है, जैविक अवधारणा है कि मनोवैज्ञानिक अवधारणा है कि सामाजिक अवधारणा है? तो जेंडर क्या है? एक सामाजिक अवधारणा है, ठीक है। जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास की विकास किस क्रम में होता है? जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास होता है अमूर्त, संवेदिक, मूर्त, इस तरह, मतलब उसका क्रम बताना है आपको। तो सही क्रम अगर आप देखेंगे ना तो ऑप्शन नंबर फोर सांवेदिक, मूर्त, फिर अमूर्त, ये सही क्रम होता है जन्म से किशोरावस्था तक। पहले संवेदी पेशी है ना अवस्था, फिर मूर्त, फिर अमूर्त। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क 2005 ने अपनी समझ की प्राप्ति की है, ठीक है। तो राष्ट्रीय फ्रेमवर्क एनसीएफ 2005 है ना, वो रचनावाद का विशेष महत्व है, है ना, कि जो बच्चों में बच्चों की जो शिक्षण है उसमें रचनावादी परिकल्पना का विकास अच्छे से किया जाए, इस पर विशेष जोर देता है एनसीएफ 2005, ठीक है। तो यही इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है। विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का अगर आप सही आंसर देखेंगे तो निरंतरता का सिद्धांत है। फिर विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया मतलब निरंतरता का सिद्धांत।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व परिवर्तन को समझने लगते हैं? द्रव्यमान, द्रव्यमान संख्या की सिर्फ संख्या की तीनों को। तो यहाँ पर अगर आप देखिए ना तो तीनों को समझने लगता है, द्रव्यमान, संख्या और क्षेत्र को, है कि नहीं, भौतिक के तीनों क्षेत्रों को समझने लगता है बच्चा उत्तर बाल्यावस्था में। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा कारक समाजीकरण का प्राथमिक कारक नहीं है? समाजीकरण का प्राथमिक कारक देखो परिवार है, आस पड़ोस के लोग हैं, समकक्षी बच्चे हैं, है ना, लेकिन जो सरकार है वो किसी तरह से समाजीकरण का प्राथमिक कारण तो नहीं है। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन देखो, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में सतत से क्या अभिप्राय है? सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में सतत से क्या अभिप्राय है? तो सतत से क्या अभिप्राय है? सतत मतलब कंटिन्यूअस किसी चीज का होना, है ना। अध्यापन के दौरान विभिन्न उपकरणों का प्रयोग करते हुए छात्रों के साथ साथ मूल्यांकन करना एवं उनकी सहायता करना। अध्यापन के दौरान बच्चों के विभिन्न उपकरणों का प्रयोग करते हुए क्या करना, उनका मूल्यांकन करते जाना, उनका सहयोग भी करते जाना, यही क्या है सतत जो शब्द है ना कंटिन्यूअस, उसका एक अभिप्राय है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, गत्यात्मक और संज्ञानात्मक विकास होता है। गत्यात्मक और संज्ञानात्मक विकास होता है कब तक? बाल्यावस्था तक, किशोरावस्था तक, वयस्कावस्था तक कि संपूर्ण जीवन काल तक? ठीक है, तो गत्यात्मक और संज्ञानात्मक विकास ना संपूर्ण जीवन काल तक होने वाली विकास की प्रक्रिया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, समायोजित घटित होता है जब, समायोजित घटित होता है जब बच्चे अपने अनुभवों को वर्तमान स्कीमाओं में सम्मिलित करने के लिए रूपांतरण करते हैं, बच्चे अपने वर्तमान स्कीमाओं में परिवर्तित करके नए अनुभवों की अभिप्राय को समझते हैं, बच्चे अपनी स्कीमाओं को असंगठित सॉरी असंबंधित खंडों में बांट देते हैं कि बच्चे अपने मूर्त अनुभवों की जगह अमूर्त विषयों पर विशेष ध्यान केंद्रित करते हैं। समायोजन की प्रक्रिया कब होती है? जब ना बच्चे अपने जो वर्तमान स्कीमा या उनकी जो भी नॉलेज होती है उसमें थोड़ा बहुत परिवर्तन करके नए अनुभव या नए चीज़ों का एक्सपीरियंस लेते हैं और अपनी नई नॉलेज या जो भी उनकी जो जानकारी है उसमें उसको अपडेट करते हैं। ठीक है, तो वो होती है समायोजन की प्रक्रिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा एक विकल्प सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल का उदाहरण है? सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल की अगर हम बात करते हैं तो लिखना, पढ़ना, है ना, ऐसे छोटे छोटे जो चीज़ें होती है जिसमें विशेष शारीरिक दौड़ भाग या परिश्रम की आवश्यकता नहीं होती, उसी सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल बोलते हैं, है ना। तो कूदना, दौड़ना, तैरना ये सूक्ष्म नहीं है, है ना। तो लिखना क्या है, एक सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल है। ठीक है, चलिए अगला चलेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम अक्षमता गणितीय गणना करने की क्षमता के सीधे प्रभावित करती है? कौन सी जो अधिगम अक्षमता है वो गणितीय गणना करने को प्रभावित करती है? तो डिसकैलकुलिया, डिस डिसग्राफिया, डिसग्राफिया, डिसलेकिया ऐसा कुछ है। तो डिसकैलकुलिया ही क्या है, इसमें सुटेबल आंसर है कि डिसकैलकुलिया ही एक ऐसा अधिगम अक्षमता है जिनके कारण ना बच्चे गणितीय परिकल्पना कर, कर पाने में असमर्थ महसूस करते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गए ट्वेंटी वन का प्रश्न का answer option number A. Friend, अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक एक जरूर करते जाइएगा, ठीक है। साथ में इस वीडियो को, इस क्लास को, इस modalpaper को अपने दोस्तों के साथ या अपने ग्रुप में शेयर करना मत भूलिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन सब इनसे फ़ायदा हो सके, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पियाजे के अनुसार एक शिक्षक खाली स्थान और खाली स्थान होना बहुत जरूरी है। शिक्षक का क्या क्या होना बहुत जरूरी है पियाजे के अनुसार, ठीक है। तो पियाजे के अनुसार ना किसी भी शिक्षक को, किसी भी शिक्षक को गतिशील एवं लचीला होना चाहिए, गतिशील एवं लचीला होना चाहिए, ठीक है। निम्न में से कौन सा विशिष्ट अधिगम विकलांगता का उदाहरण है? विशिष्ट अधिगम विकलांग विकलांगता का अगर उदाहरण देखिए, विशिष्ट अधिगम बोला गया है, ठीक है। तो देखो ऑटिज्म, अटेंशन डेफिशिएंसी और डिसलेक्सिया और मानसिक मंदता, ये जो तीन है ना, ये भी है वैसे आ, क्या अधिगम अक्षमता, लेकिन जो डिसलेक्सिया है वो एक विशिष्ट अधिगम अक्षमता के या विकलांगता का उदाहरण है, डिसलेक्सिया पठन अक्षमता, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी तेईस का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से जन्मजात अभिप्रेरक नहीं है। जन्मजात अभिप्रेरक प्यास, निद्रा, भूख, ये सभी जन्मजात अभिप्रेरक है। सुरक्षा जन्मजात अभिप्रेरक नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। जन्मजात अभिप्रेरक कौन नहीं है? सुरक्षा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? सही और गलत के निर्णय लेना क्या कहलाता है कोहलबर्ग के अनुसार? सहयोग की नैतिकता, नैतिक तर्कणा, नैतिक यथार्थवाद की नैतिक दुविधा। तो सही और गलत की निर्णय लेने की जो क्षमता होती है that is called नैतिक तर्कणा। क्या बोलते हैं उसको? नैतिक तर्कणा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, विकास की दृष्टि से सही क्रम है। विकास की दृष्टि से सही क्रम है। विकास जो होता है बच्चों में उसका सही क्रम क्या है? पहले क्या करते हैं, आत्मीसातिक आत्मीकरण, फिर समायोजन, फिर अनुकूलन, फिर समायोजन, आत्मीकरण, फिर अनुकूलन, ये चार, चार अलग अलग ऑप्शन दिख रहे हैं, बताइए, ठीक है। तो इसमें ना अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर एक सुटेबल है, पहले आत्मीकरण, फिर समायोजन, then अनुकूलन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। इसको याद रखना, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मैंने पहले ही बता दिया है ना। आत्मीकरण, समायोजन और अनुकूलन। अगले क्वेश्चन चलते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार अधिगम अपने स्वभाव में और है, है ना, मतलब ये इस तरह से है, अधिगम अपने स्वभाव में ब्लैंक और ब्लैंक है, मतलब खाली स्थान और खाली स्थान है। तो अधिगम क्या है? अधिगम ना एक सक्रिय और सरल प्रक्रिया है, सक्रिय और सामाजिक है, निष्क्रिय और सामाजिक है कि निष्क्रिय और सरल है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सबसे सुटेबल आंसर है कि जो अधिगम है ना एनसीएफ 2005 के अनुसार वो क्या है, सक्रिय और सामाजिक प्रक्रिया है, है ना, मतलब सक्रिय है और सामाजिक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा सी, सक्रिय और सामाजिक है। क्या अधिगम किसके अनुसार? एनसीएफ 2005 के अनुसार। अट्ठाईसवां नंबर का क्वेश्चन देख लो, आरटीई 2009 में कौन सा प्रावधान नहीं है? आरटीई 2009 में क्या नहीं है? छः से चौदह वर्ष की शिक्षा तो है, ठीक है, अब ये नहीं है भाई अध्यापक विद्यार्थी का अनुपात एक अनुपात तीस है एनसीएफ 2005 के अनुसार, लेकिन यहाँ पर एक अनुपात पच्चीस दिया गया है जो कि गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, संज्ञान और संवेग के बारे में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? संज्ञान और संवेग के बारे में क्या सही है? देखो अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए संज्ञान और संवेग एक दूसरे के से स्वतंत्र प्रक्रियाएं हैं। संज्ञान और संवेग परस्पर जुड़े हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। सी है संज्ञान संवेगों को प्रभावित करता है किंतु संवेग संज्ञान को प्रभावित नहीं करता। आखिरी है संवेग संज्ञान को प्रभावित करते हैं किंतु संज्ञान संवेग को प्रभावित नहीं करता। तो क्वेश्चन नंबर 29 का अगर आप सही आंसर देखेंगे ना तो सेकंड वाला होगा कि जो संज्ञान और संवेग है ना वो एक दूसरे से परस्पर जुड़े हुए हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, संज्ञान और संवेग। ठीक है, चलो दोनों अलग अलग है, याद रखिएगा। अगला है देखिए, सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा है। अभिप्रेरणा, सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा क्या है? तो देखो शिक्षार्थियों की स्मरण शक्ति को पैना कर बनाती है, उनकी स्मरण शक्ति को पैना बनाती है मतलब बढ़ाती है, है ना। पिछले सीखे हुए को नए अधिगम से अलग करती है, शिक्षार्थियों को एक दिशा में सोचने के लिए योग्य बनाती है, कि शिक्षार्थियों के में सीखने के प्रति रुचि का विकास करता है। तो देखो जो अभिप्रेरणा या मोटिवेशन होती है ना वो बच्चों को सीखने के लिए रुचि का विकास करता है, सबसे सुटेबल होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो इस तरह से कुल हमने जो तीस प्रश्न थे बाल विकास के उसको देख लिया। अब चलेंगे अगला हम हिंदी के क्वेश्चंस में। देखिए सारे क्वेश्चंस को हम एकदम से आप लोगों को एक्सप्लेन करते नहीं चल पाएंगे क्योंकि हमको पूरे क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर कर रहे हैं। कोशिश करेंगे कि क्वेश्चन आपको समझ में आ जाए और आपके जो ऑप्शन है वो क्लियर होते। चलिए तो फिर पहला क्वेश्चन है हिंदी का। श, स, स और ह व्यंजन है। ये जो तीनों जो चार जो आप लोगों को अक्षर दिख रही है ना वो किस तरह का व्यंजन है? वो है विक्षिप्त व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, स्पर्श व्यंजन की संयुक्त व्यंजन। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। जो चारों व्यंजन आप लोगों को दिख रहे हैं ना वो है ऊष्म व्यंजन। किस तरह के व्यंजन है? ऊष्म व्यंजन। ऐसे व्यंजन जिनको जब हम बोलते हैं ना तो हमारे जो मुंह से थोड़ा सा उष्मा का प्रसार होता है, श, स, स और ह से। ठीक है, इस कारण से इसको ऊष्म व्यंजन बोला जाता है। चलिए अगला हम चलेंगे, निम्नलिखित में से एक वर्तनी अशुद्ध का चयन कीजिए। अशुद्ध वर्तनी मतलब अशुद्ध कौन सा लिखा हुआ है बोला है, है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को अगर आप देखेंगे तो अशुद्ध वर्तनी का चयन करना है आपको। तो उज्ज्वल श्रृंगार कवित्री की श्रद्धा।
देखिए एक बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिएगा। यहाँ पर उज्ज्वल श्रृंगार कवित्री और श्रद्धा दिया हुआ है, तो
तो जो श्रृंगार है ऑप्शन नंबर बी आप देख पा रहे होंगे ना, श्रृंगार, ठीक है, वो क्या है एक्चुअल में उनका जो सही वर्तनी है ना वो किससे मिलकर बनता है श्रृंगार? श और री से मिलकर बनता है श्रृंगार। ठीक है, तो उसका अगर सही वर्तनी अगर देखें तो वो होता है श्रृंगार। ठीक है, हालांकि यूजुअली यही ऐसे ही लिखा जाता है श्रृंगार को, लेकिन उसका की दृष्टि अगर देखते हैं तो ये उसका सही वर्तनी या सही लेखन होता है श्रृंगार। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन आया तो आप इसके साथ जाइएगा, श्रृंगार वर्तनी में अशुद्ध है, इस तरह से जो लिखा जाता है वो वाला। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन में चलते हैं, है ना। नयन में कौन सा संधि है, ये अगला क्वेश्चन है। तो नयन में कौन सी संधि है? नयन में है अयादि संधि। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, नयन में अयादि संधि है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
शब्द रचना विधि के आधार पर चार विधियां हैं। शब्द रचना विधि के आधार पर चार अलग अलग विधियां कौन सा है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है।
तत्सम देखो रूढ़ योग रूढ़ ऐसे कुछ अलग अलग शब्द रचना के आधार पर बनते हैं, ठीक, ठीक है। तो तत्सम तद्भव देशज और विदेश इसका सही आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन देखिए, जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता उन्हें क्या बोलते हैं? अब जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता उनको क्या बोलते हैं? तत्सम, तद्भव, देशज और संकर, चार ऑप्शन है ना। तो तत्सम तत्सम तो मतलब जो संस्कृत में एज it is use हो रहे हैं। तद्भव क्या है? जो संस्कृत से अभी अलग रूप में प्रयोग होने वाले हैं, ठीक है, नया रूप में आ गया है, तो तद्भव हो गया। और देशज क्या है? ऐसे शब्द जिनका उत्पत्ति का पता नहीं होता उसको क्या बोलते हैं? देशज शब्द बोलते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जिसमें कोई पद प्रधान नहीं हो, जिसमें ना कोई भी पद प्रधान नहीं हो उसको क्या बोलते हैं? तो चार ऑप्शन है, अगर आप देख पा रहे होंगे तो बहुब्रीहि, इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता, ठीक है। अगला देखिए, मेरी माता भोजन स्वयं बनाती है, उपरोक्त वाक्यांश में कौन सा सर्वनाम है? मेरी माता भोजन स्वयं बनाती है, इस वाक्यांश में कौन सा सर्वनाम है? ठीक है, तो कौन सा सर्वनाम है अभी इसमें? तो मेरी माता, तो यहाँ पर ना निजवाचक सर्वनाम आएगा, निजवाचक सर्वनाम आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। उद्देश्य के संबंध में जो कहा जाता है उसे कहते हैं। उद्देश्य के संबंध में जो कहा, कोई भी चीज़ें जो उद्देश्य के संबंध में कहा जा रहा हो, कोई भी चीज़ें जिसको उद्देश्य के संबंध में कहा जा रहा हो उसको क्या बोलते हैं? विधेय, कर्ता, रचना की उपवाक्य। तो उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे विधेय, ठीक है। अच्छा, कुछ नहीं के लिए सही लोकोक्ति है। आडंबर बहुत लेकिन वास्तविकता कुछ नहीं। तो आँख का अंधा नयन सुख, ऊंची दुकान फीका पकवान, उठ के मुंह में जीरा की खोदा पहाड़ निकला चुईया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड ऊंची दुकान फीकी पकवान इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। आडंबर करना लेकिन एक्चुअल में देखें तो कुछ भी नहीं होना। इसमें से जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा का सही उदाहरण। अच्छा देखो, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा, तो दानव से दानवता, सर्व से सर्वस्व, चतुर से चतुराई की गाना से गान। सही उदाहरण कौन सा है जातिवाचक से भाववाचक का? देखो दानव से दानवता पहली चीज, ठीक है। चतुर से चतुर, चतुर तो एक अलग चीज हो जाएगी, वो जातिवाचक संज्ञा नहीं होगा। दानव ही एक जातिवाचक संज्ञा है, तो दानव से दानवता बनता है भाव, ठीक है, दानव का दानत्व का या दानवता का भाव। तो ऑप्शन नंबर यही इसका सही आंसर हो जाएगा फिर, है ना। चलो अगला देखते हैं, भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है? भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है? देखो कौन सा कथन उचित नहीं है। पहला, सभी बच्चों में भाषा अर्जन की स्वाभाविक क्षमता होती है, ठीक है। दूसरा, भाषा अर्जन के लिए नियम सिखाए जाते हैं, ठीक है। तीसरा, भाषा अर्जन को सहज बनाने के लिए समृद्ध भाषा परिवेश होनी चाहिए और बिना विद्यालय गए भाषा अर्जन संभव, बिना विद्यालय गए भाषा अर्जन संभव है, ठीक है। तो ये भी सही है। तो कौन सा कथन उचित नहीं है बोला गया है, तो उचित नहीं है मैं ना, भाषा अर्जन के लिए नियम सिखाए जाते हैं, ये वाला जो पॉइंट था, भाषा अर्जन के लिए नियम सिखाए जाते हैं, वो उतना उचित नहीं है। भाषा अर्जन के लिए कोई नियम सिखाए नहीं जाते। भाषा अर्जन तो मतलब बिना नियम कानून किताब के कोई भी जो लैंग्वेज है उसको अर्जित कर लेना या सीख लेना, वही भाषा अर्जन कहलाता है, है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। भाषा संबंधी मूल्यांकन में, भाषा संबंधी मूल्यांकन में क्या होता है?
पाठ्यक्रम विशेष की भाषा का ही मूल्यांकन करना चाहिए, बच्चों की भाषा प्रयोग संबंधी क्षमता का मूल्यांकन करना चाहिए, बच्चों के भाषिक नियम संबंधी ज्ञान का मूल्यांकन करना चाहिए कि पाठ्यक्रम विशेष की उपलब्धि की मूल्यांकन करनी चाहिए। तो भाषा संबंधी मूल्यांकन में बच्चों की जो भाषा प्रयोग संबंधी मूल्यांकन है वो ही करना सबसे ज़्यादा सुटेबल होता है। बच्चों की भाषा प्रयोग के संबंध में ही मूल्यांकन करो तभी तो भाषा का मूल्यांकन होगा ना, उसका भाई उसका ज्ञान, उनकी उपलब्धि का मूल्यांकन करेंगे तो भाषा का उचित मूल्यांकन होगा क्या? नहीं। Option number B. Next question देखिए, भाषा सीखने का सही क्रम, ये तो बहुत ज़्यादा अच्छा इंपॉर्टेंट भी है और इजी भी है। सही क्रम क्या है? सबसे पहले बोलो क्या होता है, श्रवण करना, ठीक है, फिर बोलना, फिर क्या करना, पढ़ना, फिर लिखना, ऑप्शन नंबर बी है ना। इसको इंग्लिश में भी आप पढ़ो L S R W, L S R W के रूप में, ठीक है, श्रवण, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली स्थान में अप्रत्यक्ष रूप से भाषा सीखी जाती है। देखो ऐसे क्वेश्चंस कंफ्यूज करते हैं। देखिए तीनों ऑप्शन है, तीन ऑप्शन है, भाषा अधिगम, भाषा अधिग्रहण, भाषा अर्जन और अनौपचारिक शिक्षा। तो अप्रत्यक्ष रूप से भाषा सीखने की जब बात आती है तो लर्निंग एक्विजिशन आप पढ़े होंगे इंग्लिश पेडागॉजी में, तो वो क्या होती है, अधिग्रहण को बोलते हैं एक्विजिशन, ठीक है, अधिग्रहण, भाषा अधिग्रहण इसका सबसे सुटेबल आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के खाली स्थान एवं खाली स्थान रूप से संबंधित है, निदानात्मक एवं उपचारात्मक रूप से संबंधित है, निदानात्मक एवं उपचारात्मक, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन जो है ना ऑप्शन नंबर सी, निदानात्मक एवं उपचारात्मक रूप से संबंधित है। पहले किसी भी समस्या का निदान करेंगे, उसका उपचार उपचार करेंगे, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भाषा अवबोधन से संबंधित विकार है। भाषा भाषा अवबोधन से संबंधित विकार, तो भाषा अवबोधन से संबंधित विकार कौन कौन से है? चलाघात, पठन, वैकल्प, वाक्य की संबंध रूप, ठीक है, चारों ऑप्शन देखिए। तो भाषा अवबोधन से भाषाघात ही सबसे सुटेबल है, है ना, भाषाघात ही भाषा अवबोधन से संबंधित विकार होगा, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 48 को, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। उपचारात्मक जो शिक्षण है, ठीक है, रेमेडियल टीचिंग जिसको बोलते हैं, उसकी सफलता किसके ऊपर निर्भर करती है? तो उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है समस्याओं के कारणों की सही पहचान के ऊपर। भाई समस्या के कारण के जब कारण को जब तक समझेंगे नहीं ना, तब तक उपचारात्मक शिक्षण नहीं हो सकता। तो उपचारात्मक शिक्षण तभी बहुत ही पॉजिटिवली या इफेक्टिवली पॉसिबल हो पाएगी, संभव हो पाएगा, जब हम ना समस्या के सही कारण की पहचान कर लें, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बच्चे विद्यालय आने से पहले, बच्चे विद्यालय आने से पहले क्या क्या सीख लेते हैं, ऐसा एक तरह एक क्वेश्चन इसमें बोला जा रहा है। देखिए बच्चे विद्यालय आने से पहले क्या क्या सीखते हैं। भाषा के चारों कौशलों पर पूर्ण अधिकार रखते हैं, भाषा के चारों कौशलों पर पूर्ण अधिकार रखते हैं। पहला, अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यवहारिक कुशलता के साथ आते हैं, कोरी स्लेट होते हैं कि भाषा की समुचित उपयोग करना सीख लेते हैं।
या उसमें समर्थ होते हैं। तो देखिए बच्चा कभी कभी विद्यालय आते हैं ना तो विद्यालय खाली नहीं आते, ठीक है। एटलीस्ट उन लोग ना भाषा के संपूर्ण चारों कौशल को तो नहीं सीख रहे होंगे, लेकिन अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यवहारिक कुशलता के साथ आते हैं स्कूल में, ठीक है। जो भी भाषा उन लोग बोलते हैं ना, उनकी जो नियमबद्ध व्यवस्था है उनको बोलने का व्यवहारिक कुशलता का, उनके साथ आते हैं और उनमें फिर थोड़ा बहुत अपडेशन, तो थोड़ा बहुत और एक्स्ट्रा चीज़ें फिर स्कूल में आकर या विद्यालय में आकर उन लोग सीखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में क्या अंतर है? सीखना और अर्जित करने में क्या अंतर है, सभी जानते होंगे I hope, ठीक है। सीखना और अर्जन में क्या अंतर है? तो भाषा की जटिल संरचनाएं, भाषा की पाठ्यपुस्तकें, भाषा का लिखित आकलन की भाषा का उपलब्ध परिवेश, चारों में से कौन सा आएगा अर्जन और सीखना में? तो अर्जन और सीखना की जब भी हम बात करते हैं तो परिवेश सबसे अहम रोल निभाता है ना। परिवेश के कारण ही तो कोई भाषा को अर्जित करता है या कोई भाषा को अर्जित नहीं अर्जित नहीं कर पाता, फिर उसको सीखते हैं, ठीक है। तो परिवेश सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल इसमें अदा करता है भाषा को सीखने या अर्जित करने में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बच्चों की त्रुटियों के संबंध में सबसे उपयुक्त है? बच्चों की त्रुटियों के संबंध में सबसे उपयुक्त। तो देखिए चार ऑप्शन, गलतियों से बचने के लिए बच्चों को शिक्षक का अनुकरण करनी चाहिए, पहला ऑप्शन हो गया, ठीक है। दूसरा ऑप्शन देखिए, बच्चों की गलतियों को गंभीरता से किया लिया जाना चाहिए और उन्हें कठोर दंड दिया, तो ये तो नहीं आएगा, पहला भी नहीं आएगा, दूसरा भी नहीं आएगा, ठीक है। बोला क्या जा रहा है क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन को समझना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन बच्चों की त्रुटियों के समय, है ना, तो गलतियों से बचने के लिए बच्चों को शिक्षक का अनुकरण करना चाहिए, बच्चों की गलतियों को गंभीरता से लिया जाना चाहिए और उन्हें दंड देना चाहिए। बच्चे गलतियां करते हैं क्योंकि उनमें विचार करने की क्षमता नहीं होती, ये भी गलत है, विचार करने की क्षमता होती है उसमें। बच्चों की गलतियां एक खिड़की के समान होता है, यह जानने के लिए कि वे किस प्रकार सोचते हैं, वे किस प्रकार सोचते हैं, मतलब जो बच्चों की गलतियां हैं ना वो वो एक खिड़की की तरह होती है। कौन सी खिड़की भाई? यह जानने के लिए कि वो किस तरह से होते हैं, उस खिड़की में झांक कर हम देख सकते हैं उनकी गलतियों के थ्रू, और यह जान सकते हैं कि वो इस गलती को कर रहा है तो आखिर क्यों कर रहा है, वो किस तरह से उनकी सोच है, वो किस तरह से सोच रहा है। गलतियों के संबंध में यही वाला कथन सबसे ज़्यादा उपयुक्त है कि भाई जो उनकी गलतियां होती है ना वो एक खिड़की की तरह है, वहाँ पर जाके वहाँ पर से आप देख सकते हैं कि वो किस तरह से सोच रहा है, ठीक है। इसके बाद ना यहाँ से अपठित गद्यांश के भी क्वेश्चन चालू हो जाते हैं, ठीक है। अपठित गद्यांश को तो पूरा नहीं पढ़ पाएंगे क्योंकि और बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाएगा, ठीक है। इसके कुछ दो तीन क्वेश्चन है, इसको हम देख लेते हैं। उत्साह का प्रमुख लक्षण बोला गया है, ठीक है, उत्साह का प्रमुख लक्षण। इस ये जो पीडीएफ है ना वो आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर देंगे, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप में आप जुड़ जाइए, अगर नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दे रहे हैं, वहाँ पर जाकर हमारे ग्रुप में जुड़ सकते हैं। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे कुछ ज़रूरी पीडीएफ आप लोगों को सेंड कर देंगे। देखिए उत्साह का प्रमुख लक्षण क्या है, तो उत्साह का प्रमुख लक्षण है आनंद और जोश, ऑप्शन नंबर डी। उत्साह का पर्यायवाची नहीं है, तो उत्साह का पर्यायवाची, उत्साह का पर्यायवाची उमंग, जोश, उफान और उल्लास। तो कौन सा नहीं है? उल्लास नहीं है, ठीक है। उमंग, जोश और उफान सभी उत्साह का पर्यायवाची है। अगला क्वेश्चन देखिए और लास्ट क्वेश्चन हिंदी का। सच्चा उत्साह वही होता है जो मनुष्य को कार्य करने के लिए प्रेरणा देता है। उपवाक्य का प्रकार है, कौन सा उपवाक्य का प्रकार है ये?
तो इसमें अगर देखेंगे तो प्रधान उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य, क्रिया विशेषण की एक संज्ञा उपवाक्य है ना। तो ऑप्शन नंबर बी विशेषण उपवाक्य होगा। सच्चा उत्साह वही है जो मनुष्य को कार्य करने के लिए एक चलो जो क्लॉज पढ़ते हैं ना आप लोग इसमें इंग्लिश में, उसी को उपवाक्य बोला जाता है। तो सच्चा उत्साह, उत्साह का ना यहाँ क्या बताया गया है, विशेषता बताया, तो विशेषण उपवाक्य हो जाएगा, है ना भाई। कि सच्चा उत्साह वह होता है जो मनुष्य कार्य करने के लिए प्रेरित करे, तो उत्साह का विशेषता है ना भाई। केंद्रित और अधिकता में क्रमशः प्रत्यय इस प्रकार है। केंद्रित और अधिकता में कौन कौन सा प्रत्यय है, केंद्रित और अधिकता में, तो केंद्रित में इत है और अधिकता में त है, केंद्रित में इत है और अधिकता में त है। तो इस तरह से टोटल 25 क्वेश्चन किसके हिंदी की कंप्लीट होते हैं। अब हम चलेंगे इंग्लिश पेडागॉजी में, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। फ्रेंड अभी भी अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लाइक जरूर करते चलिएगा। चलिए तो फिर चलते हैं अंग्रेजी के पोर्शन में। अंग्रेजी में ना सबसे पहले आप लोगों को अनसीन पैसेज देखने को मिलते हैं ना। एक अनसीन पैसेज है इसमें, इस हमारे मॉडल आंसर में भी क्वेश्चन नंबर 56 से लेकर 65 तक एक अनसीन पैसेज आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। इस पूरे अनसीन पैसेज को हम इस क्लास में नहीं समझ पाएंगे, इसको हम स्किप करते हैं, इसको आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करा देंगे। हम सीधा चलेंगे इंग्लिश पेडागॉजी के जो पोर्शन है उसमें, ठीक है। यहाँ से आपको क्वेश्चन नंबर 66 से इंग्लिश पेडागॉजी के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं, ठीक है। देखो पहला क्वेश्चन है, अकॉर्डिंग टू पियाजे learning occurs due to. पियाजे के अनुसार जो लर्निंग है, सीखना है, वो किसके कारण से होता है, ठीक है। सीखने, सीखना किसके कारण से होता है, क्वेश्चन नंबर 66 है। इसका सही आंसर अगर आप देखेंगे तो इनबॉर्न स्पीकिंग एबिलिटी है, स्टिमुलस रिकॉग्निशन है, असिमिलेशन एंड अडप्टेशन है कि साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन है, ठीक है। तो अगर आप पढ़े होंगे ना पियाजे का कॉन्सेप्ट, तो असिमिलेशन एंड अडप्टेशन के थ्रू जो बच्चे हैं वो लर्निंग की प्रक्रिया, भाषा लैंग्वेज लर्निंग को सीखते हैं, ठीक है। लर्निंग अकर होती है किसके कारण से, असिमिलेशन और अडप्टेशन, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 में। क्वेश्चन नंबर 67 है, a child has to use higher order mental process processes such as intelligence और reasoning in which types of learning. किस तरह के सीखने में बच्चे को हायर ऑर्डर मेंटल प्रोसेसेस का यूज करना पड़ता है, हायर ऑर्डर मेंटल प्रोसेसिंग का। तो देखो मोटर स्किल लर्निंग, स्पीकिंग की, कॉन्सेप्ट लर्निंग की, वर्बल लर्निंग। देखो दो तरह के जो यहाँ पर एक लर्निंग प्रोसेस आप पढ़े हैं, ठीक है, low order learning mental process और हाई ऑर्डर मेंटल प्रोसेस। तो लो ऑर्डर मेंटल प्रोसेस होती है वो छोटे छोटे चीज़ों को सीखने के लिए होता है, है ना, जैसे कोई पढ़ना लिखना हो गया, राइटिंग हो गया, ठीक है, रीडिंग करना हो गया, ये सभी चीज़ें। लेकिन कॉन्सेप्चुअल जो लर्निंग होती है, कॉन्सेप्चुअल जो लर्निंग हो, हो गया, ठीक है, किसी चीज़ को एनालाइज करना, सिंथेसाइज करना, इनके लिए ना हायर ऑर्डर मेंटल प्रोसेसिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, सी। चलिए अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर 68 में, द स्ट्रेटजी ऑफ टीचिंग, ठीक है, the strategy of teaching which make use of the old concept of each one teach one, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लो।
The strategy of teaching which makes use of the old concept, ऐसा स्ट्रैटेजी टीचिंग का जो ना ओल्ड कॉन्सेप्ट को बनाता है, कौन सा, ईच वन टीच वन जो कॉन्सेप्ट है ना, each one teach one of the sixties, वो किससे सिमिलर है, वो ना सिमिलर है, ठीक है, concept option number D cooperative learning से, peer learning, independent learning, partner learning और कॉन्सेप्ट लर्निंग, चार अलग अलग ऑप्शन है, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा, ये क्या है, ईच वन टीच वन जो कॉन्सेप्ट है वो कोऑपरेटिव लर्निंग से संबंधित है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 69 में चलते हैं। A language textbook from uh, textbook for class 1 starts with poems and stories, okay, and ends with the alphabets. Stories और poems से start होती है और alphabet से खत्म होती है, ठीक है। तो फिर पूछा क्या गया, which approach does this kind of arrangement reflect in language pedagogy. Language pedagogy में इस तरह के जो चीज़ें हैं या अरेंजमेंट है वो किस चीज़ को रिफ्लेक्ट करता है, इलेक्ट्रिक अप्रोच को, टॉप डाउन अप्रोच को, एथेस्टिक अप्रोच को कि बॉटम अप अप्रोच को। तो याद रखिएगा जो बड़े से अगर छोटी चीज़ों की ओर है ना, वाइट से अगर हम सूक्ष्म की ओर आए, या जहाँ पर आप देख रहे हैं पोएम स्टोरीज वगैरह बताते हैं, फिर अल्फ़ाबेट्स वगैरह से ख़त्म होती है, तो ये क्या कहलाती है, कौन सा मॉडल कहलाएगा, टॉप डाउन मॉडल कहलाती है। कौन सा मॉडल कहलाता है, टॉप डाउन मॉडल कहलाता है। ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर होगा। Assess the comprehension skill of the learner, सीखने वाले को की जो समझ है उसको क्या करना, असेस करना। To improve pronunciation and accuracy, pronunciation और एक्यूरेसी को असेस करना या सुधारना। To enhance the speaking skill of learner, speaking skill को सुधारना कि to improve retention capacity of learner, सीखने वाले की जो रिटेंशन कैपेसिटी है उसको सुधारना। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही सबसे सुटेबल आंसर होगा कि जो जो ओरल ड्रिल है उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, बच्चों की जो प्रोनाउंसिएशन और एक्यूरेसी है ना उसमें इंप्रूवमेंट या सुधार लाए। प्रोनाउंसिएशन और एक्यूरेसी में क्या लाए, इंप्रूवमेंट या सुधार लाए। किस चीज़ का ये उद्देश्य है, ओरल ड्रिल का, ठीक है, main purpose of oral drill.
चलते हैं क्वेश्चन नंबर 72 में, which one of the following is not a principle of helping people with learning disabilities. Learning disabilities से सफ़र कर रहे जो लोग हैं, ठीक है, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ वाले लोग हैं, उन लोगों को हेल्प करने का कौन सा ये सिद्धांत नहीं है, मतलब उन लोगों को इसमें से किस तरह से हेल्प नहीं किया जा सकता, ऐसा पूछा गया, ठीक। तो टीचिंग प्रिपरेशन, तो टीचिंग प्रिपरेशन उन लोगों को कराकर उनका हेल्प तो किया जा सकता है, ठीक है। डिवाइस वेरियस लर्निंग सिचुएशन, अलग अलग लर्निंग सिचुएशन प्रोवाइड कराकर भी उन लोगों का हेल्प किया जा सकता है। थर्ड देखिए, डिज़ाइन मीनिंगफुल लर्निंग सिचुएशंस, अलग अलग मीनिंगफुल लर्निंग सिचुएशन भी प्रोवाइड किया कराया जा सकता है। चौथा अगर आप देखेंगे तो चौथा क्या बोल रहा है, Teaching offering tuition at home, घर में ट्यूशन ऑफर करके। तो ये कोई तरीका नहीं है, ये कोई सिस्टम नहीं है किस चीज़ के लिए, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ बच्चों को प्रोवाइड कराने के लिए आप अपने घर में ट्यूशन कराएं ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 73 को, the theory of universal grammar was formulated by. Universal grammar की जो थियरी है उसको किसके द्वारा फॉर्म किया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, नॉम चॉम्स्की के द्वारा थियरी ऑफ यूनिवर्सल ग्रामर को फॉर्म किया गया है, किसके द्वारा, नॉम चॉम्स्की के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, theory of universal grammar was form formulated by, किसके द्वारा फॉर्मुलेट किया गया है, नॉम चॉम्स्की के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, which of the following is actually a merit of teaching grammar. Teaching grammar या ग्रामर को टीच कराने का एक प्रिंसिपल कौन सा है इन सब में, ठीक है। ऑप्शन आप देखिए, ग्रामर पढ़ाने का आ, सबसे बढ़िया फायदा, ठीक है, helps in speaking fluently, fluently speaking भी फ्लुएंटली बोलने में हेल्प करता है। दूसरा देखिए, emphasizes only records of the language, सिर्फ लैंग्वेज रिकॉर्ड में एम्फेसाइज करता है। Help in the development of language skills, language skills develop करने में हेल्प करता है। कि चौथा, रिक्वायर्स प्रैक्टिस, प्रैक्टिस रिक्वायर्ड होते हैं ग्रामर जब पढ़ेंगे तो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बहुत ही ज़्यादा सुटेबल आप लोगों को लग रहा होगा option, helps in the development of language skills, language skills develop करने में हेल्प करता है कौन, ग्रामर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले में चलेंगे, 75 का क्वेश्चन देखिए, in a diverse multilingual class you as a language teacher will give more importance to. एक डाइवर्स मल्टीलिंगुअल क्लास में, डाइवर्स मीन्स क्या होता है, ऐसे क्लास जहाँ कई तरह के अलग अलग बच्चे हमको देखने को मिले हुए। एक टीचर के रूप में आप कौन सी चीज़ों को ज़्यादा इंपॉर्टेंट देंगे। पहला है create ample opportunities for the learners to use language in a different context. अलग अलग कॉन्टेस्ट में बच्चों के लिए क्या कराया कराया पर्याप्त अपॉर्चुनिटीज़ उपलब्ध कराने के बारे में सोचेंगे, ठीक है। दूसरा देखो, teach every lesson in of the text book, text book के सारे लेसन को पढ़ा देंगे। टीच रूल्स, ग्रामर के रूल्स पढ़ा देंगे कि will use language in abundance, language का पर्याप्त यूज़ आप करेंगे या लैंग्वेज का यूज़ को क्या कर देंगे, मना ही कर देंगे, ठीक है, लैंग्वेज का यूज़ नहीं कराएंगे। तो ऑप्शन नंबर पहला ही इसका सबसे सर्वोत्तम आप देखेंगे तो ऑप्शन होगा भाई कि ना एक ऐसा माहौल, एक ऐसा सिचुएशन, एक ऐसा अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेंगे बच्चों के लिए जो उन, उनको लैंग्वेज सीखने में मदद कर सके, ठीक है। डाइवर्स जो डाइवर्स मल्टी लैंग्वेज लिंगुअल क्लास में ये सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 76 को आप देखिए, which of the following is an important stage in the writing process. Writing process में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेज कौन सा होता है, देख लीजिए, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेज, चार ऑप्शन कौन कौन से है, एडिटिंग, मेमोराइजिंग, कोरियोग्राफी की कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है। तो याद रखिएगा जो एडिटिंग है, एडिटिंग है that is the most important stage of writing process, ठीक है। राइटिंग प्रोसेस में ना सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज होती है एडिटिंग का, ठीक है। मेमोराइजिंग, कोरियोग्राफी ये सब नहीं, ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं पहले भी, अभी ये इसको अच्छे से आप याद रखेंगे। Editing is one of the most important stage of writing process, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे। Scanning mean darting over much of the text to search for. Scanning means darting over the much of the text to search, किस चीज़ के लिए खोज या किस चीज़ के सर्च के लिए टेक्स्ट के ऊपर ध्यान देना या टेक्स्ट को ज़्यादा से ज़्यादा देखना। Search of an specific item और piece of information that we wish to discover, यही इसका सही आंसर होगा। स्कैनिंग करना, करने का मतलब होता है एक ऐसे ही स्पेसिफिक आइटम या ऐसे ही स्पेसिफिक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन को देखना या ढूंढना जो हम खोजना चाह रहे हैं, जिसको हम जानना चाह रहे हैं, ठीक है। वही क्या कहलाती है, स्कैनिंग कहलाती है, ठीक है। स्कैनिंग, स्कीमिंग, इंटेंसिव रीडिंग, एक्सटेंसिव रीडिंग, ये सभी I hope आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर 78 में। The sequence of the writing process would be in the following order. Writing process का सीक्वेंस कौन से फॉलोइंग ऑर्डर में होनी चाहिए, कौन कौन से ऑर्डर में होनी चाहिए, ऐसा बोला गया। ठीक है, देखो राइटिंग का सीक्वेंस, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम्स में पूछे गए हैं। राइटिंग का सही सीक्वेंस कौन सा है इसमें, राइटिंग का सही सीक्वेंस पहला है रिवाइविंग, मॉनिटरिंग, ट्रांसलेटिंग, दूसरा है प्लानिंग, ट्रांसलेटिंग, रिवाइविंग, फिर है ट्रांसलेटिंग, रिवाइविंग, फिर मॉनिटरिंग, और लास्ट है प्लानिंग, मॉनिटरिंग और रिवाइविंग। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे ना तो सबसे सुटेबल कौन सा होगा, ये क्या है, राइटिंग सीक्वेंस है। क्या है, राइटिंग सीक्वेंस है। ठीक है, राइटिंग सीक्वेंस की अगर हम बात करते हैं तो तो लास्ट वाला जो आपको ऑप्शन दिख रहा है प्लानिंग, ठीक है, फिर प्लानिंग के बाद मॉनिटरिंग, फिर रिवाइविंग, प्लानिंग, मॉनिटरिंग और रिवाइविंग, ये सबसे सुटेबल और सही सीक्वेंस है किस चीज़ का, राइटिंग प्रोसेस का। आप याद रख लीजिएगा, प्लानिंग करते हैं, फिर मॉनिटरिंग करते हैं, फिर रिवाइविंग करते हैं। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्लानिंग करना, मॉनिटरिंग करना, फिर रिवाइविंग करना। इसको अच्छे से देख लीजिए। ठीक है, क्या है ये, राइटिंग सीक्वेंस है। चलिए आगे चलते हैं, चलेंगे सेवेंटी नाइन में, सेवेंटी नाइन्थ नंबर के क्वेश्चन में, which of the following does not belong to a projected aids. देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, प्रोजेक्टेड एड से संबंधित नहीं है। कौन से एड से, प्रोजेक्टेड एड से। देख लो कौन कौन सा है, है ना। ये क्वेश्चन नंबर 79 को हम देख रहे हैं, प्रोजेक्टेड या प्रोजेक्टर एड से कौन सा संबंधित नहीं है। ऑप्शन है, पहला हो गया आपका overheaded projector, black board, एपिडिक्स एपिडीस्कोप और स्लाइड प्रोजेक्टर। तो ओवरहेड प्रोजेक्टर, एपिडीस्कोप या स्लाइडर स्लाइड प्रोजेक्टर जो है ना, सभी एक तरह के चलचित्र चीज़ें होती है, है ना, उनसे संबंधित है। किससे संबंधित है, चलचित्र प्रेजेंटेशन से संबंधित है। ठीक है, लेकिन जो ब्लैक बोर्ड है ना वो इन सबसे अलग है, है ना। वो क्या नहीं है, एक प्रोजेक्टेड एड नहीं है, वो किसी तरह का प्रोजेक्टर नहीं है। प्रोजेक्टर में हम आवाज़ सुन सकते हैं, कोई वीडियो देख सकते हैं, है ना, लेकिन ब्लैक बोर्ड में ऐसा नहीं हो सकता। तो ये जो तीनों है वो प्रोजेक्टेड एड का एक उदाहरण है, एक एग्जांपल है, ओवरहेड प्रोजेक्टर, एपिडीस्कोप और स्लाइड प्रोजेक्टर, लेकिन ब्लैक बोर्ड नहीं है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिए अच्छे से। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। Diagnostic test are administrated to, diagnostic test होते हैं वो किस के कारण हो, होता है, किस लिए डायग्नोस्टिक टेस्ट लिया जाता है, ऐसा पूछा गया है ना, डायग्नोस्टिक टेस्ट। तो देख लीजिए, समस्या को पहचानने के लिए ना डायग्नोस्टिक टेस्ट होती है। ठीक है, समस्या को पहचानने के लिए, ताकि उसके ऊपर उस वर्क किया जा सके। तो ऑप्शन नंबर ए देखो, find out deficiencies of the students, बच्चों की जो कमियां हैं उसको पहचानना। ठीक है, दूसरा देखो, with a view of planning and remedies, है ना, तो उस, उसी पहला का ऑप्शन। दूसरा है assess the suitability of a candidate for a specific program, test the language proficiency of students, बच्चों की लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी चेक करना, कि जज द स्टूडेंट्स कैपेसिटी, स्टूडेंट्स की कैपेसिटी जज करना। तो सबसे मेन चीज़ होती है find out the deficiency. Deficiency मतलब अक्षमता को पहचानना, किसका, बच्चों का। सबसे मेन रीज़न होता है डायग्नोस्टिक टेस्ट का, याद रखिएगा हमेशा। ठीक है, डायग्नोस्टिक टेस्ट के बाद अगर किसी कमी, बच्चों में कमियां पाई जाती है ना, तो उसके लिए फिर रेमेडियल टीचिंग की व्यवस्था की जाती है। इसी कारण से डायग्नोस्टिक टेस्ट को ना बेस रेमेडियल टेस्ट भी कहा जाता है या बेस रेमेडियल टीचिंग भी कहा जाता है, याद रखेंगे आप, ठीक है, क्योंकि ये बेस है किस चीज़ के लिए, रेमेडियल टीचिंग के लिए। तो इस तरह से टोटल हमने थर्टी, अ, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस देखे किसका, इंग्लिश पेडागॉजी और इंग्लिश पेडागॉजी या इंग्लिश सेक्शन का। चलिए इसके बाद हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट सेक्शन में, ठीक है। अब सेक्शन स्टार्ट होता है गणित का और गणित पेडागॉजी का, तो इसके भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, सारे क्वेश्चंस को एक एक करके देखते चलेंगे। पहला क्वेश्चन है, गणित में उपचारात्मक शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य क्या है? गणित में उपचारात्मक शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो देखिए प्रमुख उद्देश्य पहला, व्यक्तिगत उपचारात्मक शिक्षण का बोला है ना, व्यक्तिगत सीखने की जरूरतों को संबोधित करना और ज्ञान अंतराल को भरना। व्यक्तिगत सीखने की जो जरूरत है अलग अलग बच्चों में उसको संबोधित करना और ज्ञान के अंतराल को भरना। ओके, उन्नत छात्रों के लिए सीखने की गति में तेजी लाना, उच्च प्रदर्शन करने वाले छात्र के लिए अतिरिक्त अभ्यास देना और बेहतर परिणाम वाले छात्रों में प्रतिस्पर्धा करना। तो ये सब में है क्या? नहीं, सी ऑप्शन नंबर वन है इसका सही उद्देश्य किसका, उपचारात्मक शिक्षण का, सीखने की जरूरत को संबोधित करना और ज्ञान के में अंतराल, मतलब सीखने में जो गैप हो गई ना, लर्निंग गैप्स को फील करना ही सबसे मेन उद्देश्य है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों को भिन्नों की संकल्पना सिखाने के लिए सबसे उपयुक्त है? बच्चों के को ना भिन्न की संकल्पना सिखाने के लिए सबसे उपयुक्त अगर हम बोले ना तो जियो बोर्ड, संख्या बोर्ड और गिनतारा नहीं बल्कि क्रेजनियर छड़ होती है। कौन सा होता है? क्रेजनियर छड़, ऑप्शन नंबर सी। किस चीज़ के लिए भाई देख लो इसको, बच्चों को भिन्न की संकल्पना सिखाने के लिए क्रेजनियर छड़, ठीक। अगला देखिए, निम्न में से कौन सी गणित शिक्षण में प्रमुख समस्या है? गणित शिक्षण में प्रमुख समस्या कौन सी है? पहला, गणित शिक्षण की शिक्षण विधियां, गणितीय उपकरणों का उपयोग करने की अक्षमता, कक्षा संचालन की शिक्षण विधियों का ज्ञान। तो देखो शिक्षण विधियों का ज्ञान ऐसा तो नहीं हो सकता भाई, टीचर्स को शिक्षण विधियों का ज्ञान होता है, गणितीय उपकरणों का उपयोग भी करना आता है उन, उन लोगों को, और गणितीय शिक्षण की शिक्षण विधियां भी आती हैं। कक्षा संचालन के जो कौशल होते हैं वो थोड़ा सा डिफिकल्टीज प्रोवाइड करा देते हैं किसमें, गणित को सीखने में। तो सबसे बड़ी समस्या हो जाती है कक्षा का संचालन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ज्ञात से अज्ञात का प्रयोग किस शिक्षण पद्धति में होता है? ज्ञात से अज्ञात का प्रयोग, तो ज्ञात से अज्ञात आप पढ़े होंगे विश्लेषण विधि में होता है। ज्ञात से अज्ञात का प्रयोग किसमें, विश्लेषण विधि में, ठीक है। मूल्यांकन का निकटतम संबंध किससे है? तो मूल्यांकन का निकटता निकटतम संबंध है विषय वस्तु, मूल्यांकन प्रविधि, उद्देश्य की सीखने सीखने की क्रियाओं से, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, उद्देश्यों से है मूल्यांकन का निकटतम संबंध। चलिए अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर 86 में, निम्नलिखित में से क्या गणितीय तर्कणा का सूचक है? गणितीय तर्कणा का सूचक पहला हो गया परिकलन में निपुणता की क्षमता, विभिन्न परिस्थितियों में सही सूत्रों को स्मरण करने की क्षमता, गणितीय संकल्पनाओं की परिभाषा देने की क्षमता, कि गणितीय प्रक्रिया में तर्क संगतता देने की क्षमता। तो ऑप्शन नंबर डी ही इसका सही आंसर है। गणितीय प्रक्रिया में तर्क संगतता देने की जो क्षमता होती है ना, उसी को गणितीय तर्कणा बोलते हैं। गणितीय तर्कणा किसको बोलते हैं? गणितीय प्रक्रिया में तर्क संगत, गणितीय प्रक्रिया को तर्क संगत बनाने की जो क्षमता है उसी को गणितीय तर्कणा बोलते हैं, ठीक है। गणित की प्रकृति के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन सत्य नहीं है गणित के प्रकृति के विषय में? कौन कौन से कथन है? देखो सत्य नहीं है बोला गया है ना, सत्य नहीं है बोला गया है। तो पहला हो गया, गणित में विचारों को के सही संचारण के लिए विशेष शब्दावली का प्रयोग होता है, सही है। गणित में विचारों के संचारण के लिए विशेष शब्दावली का प्रयोग होता है, सही है। दूसरा देखो, गणितीय ज्ञान की संरचना में तर्क कौशल महत्वपूर्ण है। गणितीय ज्ञान की संरचना में तर्क कौशल महत्वपूर्ण है, वो भी सही है, है ना। गणितीय संकल्पनाओं की प्रकृति श्रेणीबद्ध होती है, ये भी सही है। गणितीय प्रकृति श्रेणीबद्ध होता है, क्रमबद्ध चलता है, है ना। प्राथमिक स्तर पर गणित प्रत्यक्ष है और कल्पना की आवश्यकता नहीं होती है, तो ये थोड़ा सा सही नहीं है। प्राथमिक स्तर पर गणित प्रत्यक्ष है और कल्पना की आवश्यकता नहीं होती है, ऐसा नहीं है, ठीक है। किसी भी स्तर में कल्पना की आवश्यकता तो होती है गणित में, ठीक। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा कि वो सही नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी योगात्मक मूल्यांकन की विशेषता नहीं है? योगात्मक मूल्यांकन की विशेषता, पहला है यह सत्र के अंत में होने वाली परीक्षा है। योगात्मक मूल्यांकन आप लोग जानते हो, सत्र के अंत में होने वाली परीक्षा है, डेफिनेटली सही है। इसका उपयोग श्रेणीकरण, कक्षोन्नति तथा स्थापन के लिए किया जाता है, ये भी सही है। योगात्मक मूल्यांकन जो समेटिव असेसमेंट होती है ना, उसका यूज़ छात्रों में कक्षोन्नति के लिए किया जाता है। तीसरा है, यह छात्रों के सामर्थ्य और कमजोरी का निदान करने पर केंद्रित करती है। छात्रों के सामर्थ्य और कमजोरियों का निदान करने पर केंद्रित करती है। और चौथा, यह उत्पादन अनुकूल है न कि प्रक्रिया अनुकूल। तो देखो ये कोई हम किसकी बात कर रहे हैं, योगात्मक समेटिव असेसमेंट की। We are not talking about remedial teaching, ठीक है। या तो प्रोफिशिएंसी जो डायग्नोस्टिक टेस्ट है या डायग्नोस्टिक असेसमेंट है उसकी बात नहीं हो रही है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर गलत होगा कि ये ना कमजोरी पता लगाने के लिए नहीं होता, ठीक है, बल्कि ये तो एक फाइनलाइज कक्षोन्नति वगैरह के लिए होता है, श्रेणीकरण के लिए होता है। कौन सा? योगात्मक या समेटिव असेसमेंट की बात हो रही है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 89 को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन कौन से कथन प्रोग्रामिंग मॉडल से संबंधित है, है ना, प्रोग्रामिंग मॉडल से संबंधित। पहला है ज्ञान को दिमाग में रखना और जरूरत पड़ने पर बता देना। ज्ञान को दिमाग में रखना और जरूरत पड़ने पर बता देना, ये तो कौन सा मॉडल हो गया, ये तो बैंकिंग मॉडल हो गया। बैंकिंग मॉडल में यही होता है कि किसी भी ज्ञान को ना, देखो तीन तरह के अलग अलग मॉडल्स आपने पढ़ा है, बैंकिंग मॉडल, प्रोग्रामिंग मॉडल और कौन सा रचनावादी मॉडल गणित शिक्षण में। तो बैंकिंग मॉडल क्या होता है, किसी भी नॉलेज को ज्ञान में भरो, बैंक की तरह उसमें रखो और ज़रूरत पड़ने पर निकाल दो। तो ये तो हो गया बैंकिंग मॉडल, है ना। आ, सभी बच्चे एक ही ढंग से सीखते हैं, सीखने की गति अलग अलग होती है। ये है प्रोग्रामिंग मॉडल का विशेषता कि सब बच्चे एक ही ढंग से सीखेंगे और सीखने की गति अलग अलग हो सकती है भले ही। उसके बाद बच्चे सीखने की प्रक्रिया में सक्रिय रूप से शामिल होते हैं, ये नहीं है भाई, सक्रिय रूप से शामिल तो किसमें होते हैं, रचनावादी मॉडल में होते हैं। तो सक्रियता वाली बात रचनावादी मॉडल में आते हैं, इसमें नहीं। सीखने सीखना टुकड़ों टुकड़ों में होता है, ये सही है प्रोग्रामिंग मॉडल का, सीखना क्या होता है, टुकड़ों में होता है। तो सेकंड वाला सही हुआ और फोर्थ वाला सही हुआ, है ना, सेकंड वाला और फोर्थ वाला, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा।
ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सेकंड और फोर्थ नंबर का सही है इसमें। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 90 को। रेखा गणित के किसी साध्य का हल ज्ञात करने हेतु प्रायः किस विधि का यूज किया जाता है? रेखा गणित का कोई भी सवाल है तो उसको हल करना है तो सबसे सर्वोत्तम विधि होती है विश्लेषण विधि। कौन सा होता है? विश्लेषण विधि, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला चलते हैं। गणित के अध्ययन से एक बच्चे में निम्नलिखित में से कौन से गुण का विकास होगा? तो गणित के अध्ययन से ना आत्मविश्वास की विकास होती है, आत्मनिर्भरता, तार्किक सोच, सभी की विकास होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, सबका विकास होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, गणितीय अध्यापन को प्रभावी बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं है? गणितीय अध्यापन को प्रभावित बनाने के लिए, प्रभावी बनाने के लिए विशेषता, छात्रों की त्रुटियों के प्रतिरूपों पर केंद्रित होना। छात्रों की त्रुटियों के प्रतिरूपों पर केंद्रित होना, ये ठीक है। छात्रों की जो त्रुटियां हैं उनके प्रतिरूपों के ऊपर केंद्रित होनी चाहिए। जो भी गणितीय शिक्षण है उनके त्रुटियों के बाद उनको सुधार पर ध्यान देनी चाहिए, है ना। प्रतिदिन के अनुभव के साथ संबंध स्थापित करना, अलग अलग जो अनुभव है, एक्सपीरियंस है अलग अलग दिनों के साथ, उनके साथ संबंध स्थापित करते हुए चलो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। जैसे पिछले क्लासेस में जो भी एक्सपीरियंस लिए हैं बच्चों, उसको इस क्लास के साथ जोड़ो, उससे जल्दी से सीखते हैं। एक ही संकल्पना के लिए विभिन्न शिक्षण अधिगमों का प्रयोग, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन। एक ही संकल्पना है, एक ही चीज़ें हैं, एक ही है ना, उसके लिए अलग अलग शिक्षण अधिगम का प्रयोग किया जाए, अलग अलग नीतियों, अलग अलग तरीकों से किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के ये तरीके जाननी चाहिए बच्चों को। ऐसा नहीं कि एक ही सिस्टम, एक ही तरीके, एक ही मेथड से सॉल्व करते जा रहे हो और वैसे अलग अलग मेथड से किसी एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका होना चाहिए। तो ये भी सही है। एक चौथा देखो, एक नई संकल्पना का परिचय देने के लिए समय के नियम का कठोरता से पालन करनी चाहिए। कठोरता वाली जहाँ भी बात आती है भाई वो नेगेटिव में आता है, तो नहीं पूछा है तो यही होगा, कठोरता से पालन नहीं करना चाहिए नियम का। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 93 को। निम्न निम्नलिखित में से कौन सा गणित से डरने का उचित कारण नहीं है? गणित से डरने का उचित कारण नहीं है। पहला, गणित की संचयी प्रकृति, गणित की प्राकृतिक भाषा, ये तरीके और पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त भाषा, शिक्षार्थियों की गणितीय अक्षमता। तो कौन सा नहीं है बोला गया है, ठीक है। तो शिक्षार्थियों की गणितीय अक्षमता कोई कारण नहीं है, बच्चे गणितीय रूप से अक्षम नहीं होते हैं, शिक्षार्थी अक्षम नहीं होते कि गणित को सीख ही नहीं पाएंगे, बल्कि गणित की जो संचयी प्रकृति होती है, गणित की प्रतीकात्मक भाषा होती है, या जो पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त भाषा होती है वो थोड़ा सा जटिल होती है, जिसके कारण से ना गणित से बच्चे डरने लगते हैं। ठीक है, उसमें किसी भी तरह का क्षमता नहीं होती। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन रचनावादी गणित कक्षा का विशेषता नहीं है? रचनावादी कक्षा का विशेषता नहीं है बोला गया है। तो देखो, गणित सीखने में भाषा और संवाद की भूमिका पर ध्यान दिया। देखो रचनावादी जो शिक्षण है गणित का बहुत ही अच्छा एक कक्षा माना जाता है। ठीक है, तो कौन सा नहीं है? गणित सीखने में भाषा और संवाद की भूमिका पर ध्यान दिया जाता है, सही है। ठीक है, शिक्षक स्वीकार करता है कि छात्र दिए गए इंटरेक्शन से कई समझ बना सके, ये भी सही है। उद्देश्य प्रकार परीक्षण वस्तुओं का उपयोग मूल्यांकन के प्राथमिक साधन के रूप में किया जाता है। उद्देश्य प्रकार। और चौथा है गणित और अन्य पाठ व क्षेत्रों के बीच संपर्क, तो चौथा भी सही है। तीसरा इसका थोड़ा सा नेगेटिव लग रहा है, है ना, नहीं माना जा सकता मैं।
उद्देश्य प्रकार परीक्षण वस्तुओं का उपयोग मूल्यांकन के प्राथमिक साधन के रूप में किया जाता है। तो ये जो है मूल्यांकन के प्राथमिक साधन के रूप में नहीं किया जाने, उस नहीं किया जाना चाहिए उद्देश्य प्रकार परीक्षण या वस्तुओं का उपयोग को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन में हम चलेंगे। अब देखिए जो अंक गणित वाले जो क्वेश्चन है ना, उसको भी इस क्लास में सॉल्व करके आपको नहीं दिखा सकते, इसके आंसर आपको पीडीएफ के रूप में प्रोवाइड करा देंगे, आप इसका प्रैक्टिस कर सकेंगे, ठीक है। टेलीग्राम के में अब आप जुड़ सकते हैं, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है। तो इसकी इसको आप आप लोगों को दिखा देते हैं बस, ठीक है, कि कौन कौन से किस तरह के क्वेश्चन इसमें है। साधारण ब्याज के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, जो परसेंट वाले क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपको, अनुपात के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। इन सारे इन इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आप तैयार कर लीजिएगा। गति चाल से संबंधित क्वेश्चन हो गया, ठीक है, कार्य से संबंधित क्वेश्चन हो गए, और आपका क्षेत्रफल से संबंधित क्वेश्चन हो गया, ठीक है, ठोस घन से संबंधित क्वेश्चन हो गए। ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में। चलिए फिर अब अगला हम नया सेक्शन में चलते हैं, पर्यावरण अध्ययन में। पर्यावरण अध्ययन बहुत ही इंपॉर्टेंट एक सेक्शन हो जाती है, है ना, पर्यावरण। चलिए तो फिर पर्यावरण अध्ययन के क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखो, एकल परिवार से क्या तात्पर्य, एकल परिवार से क्या तात्पर्य है, ठीक है। तो वर्ष 1950 के बाद बना परिवार हो, परिवार जिसमें माता पिता उनके बच्चे रहते हो, कि सब संपूर्ण परिवार जिसमें बच्चे उनके माता पिता सब रहते हो। तो एकल परिवार मतलब परिवार जिसमें माता पिता व उनके बच्चे रहते हो, उसी को एकल परिवार बोला जाता है, ठीक है। तंबाकू की आदत किससे होती है? तंबाकू की आदत होती है निकोटीन से, ठीक है। किससे होती है? तंबाकू में ना निकोटीन नाम का एक एलिमेंट पाया जाता है, जिसके कारण से उसकी आदत लग जाती है, निकोटीन। अगला देखिए, पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम में उप विषयों के स्थान पर थीम को प्रस्तावित किया गया है, क्यों? पर्यावरण अध्ययन के जो पाठ्यक्रम है उसमें उप विषय के स्थान पर थीम को प्रस्तावित किया गया है, ऐसा क्यों है? तो ऐसा इसलिए है, उप विषयों की तुलना में थीम आधारित पर्यावरण अध्ययन का संपादन आसान है। पर्यावरण अध्ययन में पाठों को कम करने के लिए नहीं, बच्चों के परिवेशी बोध में वृद्धि करने के लिए है। भाई बच्चों के जो परिवेशी बोध है ना, परिवेश से बच्चों को जोड़ना की जो संकल्पना है ना, उसको बढ़ाने के लिए क्या किया गया है, पाठ्यक्रम में उप विषय के स्थान पर थीम को प्रस्तावित किया गया है, ठीक है। चलो, पर्यावरण शिक्षण को प्रभावशाली विधि है। पर्यावरण शिक्षण की प्रभावशाली विधि कौन सा है? प्रयोगशाला विधि। प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे तभी, क्योंकि पर्यावरण अपने आप में एक एक तरह से साइंस है, है ना, विज्ञान है, तो प्रयोगशाला विधि सबसे अच्छा विधि है पर्यावरण शिक्षण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक का पता लगाने की विधि निम्न में से कौन सी है? बालक का पता लगाने की विधि, बालक का पता लगाने की विधि है सबसे अच्छा केस स्टडी विधि, सेमिनार, क्रियात्मक शोध, केस स्टडी, इसमें से सभी। तो केस स्टडी विधि ना सबसे ज़्यादा सुटेबल है इसमें, ठीक है। चलिए अगला चलते हैं। प्रकाश, पौधे में प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन बनाते हैं। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में निम्न आवश्यक होते हैं। प्रकाश संश्लेषण में आप लोगों को पता है क्या क्या आवश्यक होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 116 में देखिए, डी को देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड, शर्करा, जल एवं सूर्य का प्रकाश, ये सभी आवश्यक होते हैं प्रकाश संश्लेषण में, ठीक है।
दस प्रतिशत का नियम दिया गया है, किसके द्वारा दिया गया है भाई दस प्रतिशत का नियम? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लिंडमान के द्वारा, लिंडमान के द्वारा दस प्रतिशत का नियम दिया गया है। ब्रेल लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदु छह बिंदुओं पर आधारित होते हैं, ठीक है। ताप, वर्षा, वायु तथा मृदा आदि कैसे कारक है? तो ये सभी कैसे कारक है? ताप, ये सब अजैविक कारक है ना। ताप, वर्षा, मृदा ये सभी कैसे कारक है? अजैविक कारक है, ऑप्शन नंबर बी। भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण की शुरुआत कब हुई थी? पल्स पोलियो टीकाकरण की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में, नाइनटीन नाइन्टी फाइव में हुआ था, उन्नीस सौ पंचानवे। निम्नलिखित में से कौन सी ईवीएस कक्षा की गतिविधि है? ईवीएस कक्षा की गतिविधि तो चित्र पढ़ना, फील्ड भ्रमण, श्याम पट उपयोग, सभी है, सभी है इसका गतिविधि है ना, ईवीएस का, इन्वायरमेंट का। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के अध्ययन का एक मुख्य उद्देश्य, पर्यावरण क्यों पढ़ाते हैं प्राथमिक स्तर पर? तो ऑप्शन पहला, विषय की मूल अवधारणाओं की गहन समझ के लिए, छात्रों को अगले स्तर के लिए के अध्ययन के तैयार करना, शिक्षार्थियों के स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ना। हाँ देखो भाई, सबसे मेन उद्देश्य है ईवीएस पढ़ाने का, शिक्षार्थियों के स्कूल के बाहर के जीवन को जोड़ने के लिए कक्षा की सहायता करना, ठीक है। ये है सबसे प्रमुख उद्देश्य किसका, पर्यावरण पढ़ाने का, ऑप्शन नंबर सी। किस बीमारियों के लिए डीपीटी का टीका लगता है? ठीक है, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा काली खांसी और डिप्थीरिया और टिटनेस के लिए डीपीटी का टीका लगता है, तीनों के लिए, काली खांसी, डिप्थीरिया और टिटनेस तीनों के लिए। नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है? जड़ों का समूह, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए, गाजर, चुकंदर और मूली जड़ों का समूह है। गाजर, चुकंदर और मूली किसका समूह है? जड़ों का समूह है, ठीक है। छात्रों में रटने की प्रवृत्ति को रोकने हेतु कैसे प्रश्न पूछने चाहिए? रटने की प्रवृत्ति रोकने हेतु ना वस्तुनिष्ठ, ऑप्शन नंबर ए, वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछनी चाहिए, ठीक है। लड़के लड़कियों की अपेक्षा अधिक बुद्धिमान होते हैं, किसका कहना है? लड़के लड़कियों की अपेक्षा अधिक बुद्धिमान होते हैं। लैंग ये किस चीज़ को दर्शाता है? लैंगिक पूर्वाग्रह को दर्शाता है। ये किसको दर्शाता है? लैंगिक पूर्वाग्रह को दर्शाता है, ठीक है। पर्यावरण अध्ययन में क्षेत्र भ्रमण का मुख्य उद्देश्य है। क्षेत्र भ्रमण का मुख्य उद्देश्य क्या है पर्यावरण शिक्षा में? प्रत्यक्ष अनुभव, प्रत्यक्ष अनुभव ही इसका मुख्य उद्देश्य होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन में चलते हैं। पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण करते हुए पाठ का वह उपयुक्त स्तर जिस पर विद्यार्थियों का आकलन किया जाना चाहिए वो कौन सा स्तर है? ठीक है, पर्यावरण अध्ययन में शिक्षण करते सम, करते हुए पाठ का उपयुक्त स्तर कौन सा होता है? तो अधिगम, शिक्षण अधिगम के दौरान, मतलब सीखने सिखाने की जो प्रक्रिया चल रही है उसी दौरान क्या करना चाहिए? विद्यार्थियों का आकलन करना चाहिए, सबसे अच्छा स्तर होता है, ठीक है। विद्यार्थियों का आकलन का सबसे अच्छा स्तर पूछा है तो शिक्षण अधिगम के दौरान ही सबसे अच्छा आकलन होता है, ठीक। प्रयोग करना आकलन का एक संकेतक है, प्रयोग करना आकलन का एक संकेतक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रयोग करने संबंधी संकेतक आ, का आकलन करने का सबसे उपयुक्त तरीका है? ठीक है, आकलन करने का सबसे उपयुक्त तरीका कौन सा है? सृजनात्मक लेखन करवाओ, चित्र पाठन कराओ, निदर्शन प्रदर्शन कराओ कि हस्तपरक गतिविधि कराओ। तो हस्तपरक गतिविधि जो होती है ना वो आकलन का सर्वोत्तम तरीका होता है, है ना, पर्यावरण में।
पर्यावरण शिक्षा में निम्नलिखित मुद्दे शामिल है। पर्यावरण शिक्षा में कौन कौन सा मुद्दा शामिल है भाई, देख लो, संसाधन उपभोग, पर्यावरण अवनति, जैव विविधता की हानि, आर्थिक सशक्तिकरण। अच्छा, एक और पॉइंट दिए हुए है, जलवायु परिवर्तन एवं उनके प्रभाव। चार पांच पॉइंट दिए हैं, अब पांचों में कौन सा आएगा देखो, ठीक है। तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 130 का सही आंसर होगा बी, केवल ए बी सी और ई। मतलब पर्यावरण शिक्षा में कौन कौन से मुद्दे शामिल है, संसाधन का उपयोग होगा, पर्यावरण अवनति, जैव विविधता, आर्थिक सशक्तिकरण शामिल नहीं है पर्यावरण शिक्षा में, है ना, जलवायु परिवर्तन शामिल है। तो ए बी सी और ई ये हो जाएगा आपका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 131 में, जो कि है कंप्यूटर से संबंधित, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग क्या है? प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग क्या है? तो एएलयू, कंट्रोल यूनिट और registrar. Option number second, ALU arithmetical unit, control unit, CU और रजिस्टर, ये तीनों ना प्रोसेसर के तीन प्रमुख भाग है, याद रखिएगा, प्रोसेसर के तीन प्रमुख भाग। कंप्यूटर में सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के अंतर्गत आते हैं। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के अंतर्गत कौन से कौन कौन आते हैं भाई कंप्यूटर में, बताइए, ठीक है। तो स्टो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा कि स्टोर अर्थमेटिक और लॉजिकल यूनिट तथा कंट्रोल यूनिट, ठीक है। A L U, C U और अर्थमेटिक यूनिट, ये सभी किस में आते हैं? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में आते हैं कंप्यूटर के। एक लेजर प्रिंटर है, है लेजर प्रिंटर, एक लेजर प्रिंटर की यहाँ पर विशेषता बताई गई है कि वो कौन सा है, ठीक है, या कैसा रहता है। प्रिंटर की तुलना में अच्छी गुणवत्ता वाला प्रिंट आउट लेता है, ओके, पहला पॉइंट। इंक जेट प्रिंटर की तुलना में कम खर्चीला है, डॉट मैट्रिक की तुलना में ज़्यादा खर्चीला है, डॉट मैट्रिक प्रिंटर की तुलना में अच्छी गुणवत्ता वाली होती है या अच्छी गुणवत्ता देता है। लेज़र प्रिंटर की बात हो रही है तो यहाँ पर ना पहला, तीसरा और चौथा, पहला, तीसरा और चौथा, देखो कौन कौन सा है। प्रिंटर की तुलना में अच्छी क्वालिटी देता है, ये तो सही है ना, लेजर प्रिंटर अच्छी क्वालिटी देगा ही। इंक जेट प्रिंटर की तुलना में कम खर्चीला है, ये भी सही है, इंक है ना। तो सेकंड यहाँ पर गलत है, इंक जेट की तुलना में कम खर्चीला नहीं है भाई, लेजर प्रिंटर ना इंक जेट की तुलना में ज़्यादा खर्चीला है, ठीक है, मतलब ज़्यादा महंगा है इंक जेट की तुलना में रेजर लेजर प्रिंटर। तो सेकंड गलत होगा, बाकी तीसरा और चौथा भी सही है। तीसरा और चौथा क्या, डॉट मैट्रिक की तुलना में ज़्यादा खर्चीला है और डॉट मैट्रिक प्रिंटर की तुलना तुलना में अच्छी गुणवत्ता देता है प्रिंटर। तो ऑप्शन नंबर पहला, तीसरा और चौथा सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा ओपन सोर्स सिस्टम है? ओपन सोर्स सिस्टम, तो ऑप्शन नंबर डी अगर, ऑप्शन नंबर बी अगर हम देखें, है ना, लिनक्स, लिनक्स एक ओपन सोर्स सिस्टम है, ठीक है, operating system, open source operating system Linux. Software का अर्थ क्या है? सॉफ्टवेयर का अर्थ क्या है? वे भौतिक कंपोनेंट्स जिनसे कंप्यूटर बना होता है, ये सॉफ्टवेयर नहीं है, ठीक है। फर्मवेयर, प्रोग्राम्स और फ्लॉपी, तो सॉफ्टवेयर ना एक तरह का प्रोग्राम है। सॉफ्टवेयर क्या है? एक तरह का प्रोग्राम है जिनसे हमारा कंप्यूटर चलता है, है कि नहीं, सॉफ्टवेयर बोलते हैं। फ्लॉपी डिस्क वगैरह तो आप जानते हो, कैसेट वगैरह, वो अलग चीज़ है। इंटरनेट की गति को किससे मापा जाता है? इंटरनेट की गति को किससे मापा जाता है? तो आप जानते होंगे, है ना, जीबी, ठीक है। इंटरनेट की जो गति होती है उसको किससे मापते हैं? G B P S, G B per second, G B P S, ये है सही आंसर, जी बी ऐसा आप देखिए ना अपने मोबाइल में G B P S, G B per second, P S, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, उन वायरस का नाम का क्या नाम है जो किसी यूज़र को यूजफुल एप्लीकेशन होने का दिखावा करके डाउनलोड करने या एग्जीक्यूट करने में मूर्ख बनाते हैं? तो ट्रोजन हॉर्स बोलते हैं उसको, है ना। ट्रोजन हॉर्स एक ऐसा एप्लीकेशन है जो एक तरह का वायरस होता है, है ना, ट्रोजन, ट्रोजन हॉर्स, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट चल देते हैं, एक सीडी में जीरो और वन को तकनीकी रूप में क्या कहा जाता है? जीरो और वन को एक सीडी में तकनीकी रूप में peak and flat, pit and flat बोलते हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और नया क्वेश्चन देख लो। जीरो और वन को तकनीकी रूप से सीडी की बात हो रही है, बाइनरी अंक की बात नहीं हो रही है। सीडी में पीट और फ्लैट कहा जाता है, क्या बोलते हैं? Pit and flat. Linux और एमएस वर्ड ये तो क्या है, प्रोग्रामिंग है, है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम है। याहू क्या है, एक सर्च इंजन है। याहू क्या है, एक सर्च इंजन है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। हमारे पोर्शन में जो कि है सामान्य ज्ञान, ये आखिरी आप लोगों का भाग होगा और दस प्रश्न इसमें में और बचे हैं, ठीक है, फिर ये आप लोगों का ये पूरा सेशन खत्म हो जाएगा। चलिए देखते हैं जल्दी से इसको भी। निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से मेल खाता है? सही ढंग से मेल खाता है तो अस्पृश्यता अनुच्छेद सेवन सेवनटीन, अनुच्छेद पंचायत अट्ठारह पंचायत, अनुच्छेद चौबीस बाल श्रम और अनुच्छेद पच्चीस किसी भी धर्म का। तो कौन कौन सा मेल खाता है? तो पहला वाला तो मेल खा रहा है भाई, अनुच्छेद सेवनटीन ना अस्पृश्यता से संबंधित है, ठीक है, पहला वाला मेल खा रहा है। दूसरा वाला को देखो, पहला तीसरा और चौथा ना प्रॉपर मेल खा रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का अगर हम देखेंगे वन फोर्टी वन का, तो सी इसका सही आंसर होगा, केवल one three and four. Second ना नहीं खा रहा है, ठीक है, चौबीस बाल श्रम से संबंधित और पच्चीस और धर्म से संबंधित है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा कि पहला तीसरा और चौथा मेल खा रहा है। निम्नलिखित में से सरकार की एकात्मक विशेषता क्या है? सरकार की एकात्मक विशेषता क्या है? तो अखिल भारतीय सेवाएं, अखिल भारतीय सेवाएं, ऑप्शन नंबर बी सरकार की एकात्मक विशेषता हो जाएगा। तिरालीस को देखो, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में कौन सा घटनाओं के सही कालानुक्रम में है? सही कालानुक्रम में है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संबंध में। तो देख लो, देख लीजिए एक सौ तिरालीस का सही आंसर होगा बंगाल का विभाजन, फिर सूरत विभाजन, फिर लखनऊ संधि। बंगाल का विभाजन उन्नीस सौ पाँच है ना, फिर सूरत विभाजन, फिर लखनऊ संधि, यही सही क्रम में है। देखो तीनों घटनाओं को दिया है, बंगाल विभाजन को, लखनऊ समझौता मतलब पूना पैक्ट को, और किसको, लखनऊ संधि को, ठीक है। तो Poona pact I think nineteen thirty, Bengal विभाजन तो उन्नीस सौ पाँच है, ठीक है, तो इसका सही क्रम बी होगा। हड़प्पा सभ्यता से संबंधित थी, हड़प्पा सभ्यता किससे संबंधित थी? तो कांस्य युग से संबंधित थी हड़प्पा सभ्यता, याद रखना किस युग से, कांस्य युग से संबंधित थी हड़प्पा सभ्यता। लौह, नौ पाषाण, मध्य पाषाण नहीं बल्कि कांस्य युग से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 145 को, निम्नलिखित में से कौन एक ठंडी जलधारा है? ठंडी जलधारा की अगर हम बात करते हैं, है ना, तो 145 का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बेंगुला। बाकी ब्राजील, क्यूरोशियो, गल्फ स्ट्रीम, ये सभी ना गर्म जलधारा में काउंट किया जाता है, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है जियोग्राफी या भूगोल का। नेक्स्ट में चलते हैं 146 में, आ, कौन सा संगठन भारत में सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी की करता है? ठीक है, कौन सा संगठन भारत में जीडीपी का काउंट करता है, ऐसा है ये क्वेश्चन। तो जीडीपी की गणना करने वाले जो संगठन है भारत में वो है बी, मतलब राष्ट्रीय सांख्यिकी विभाग। राष्ट्रीय सांख्यिकी विभाग याद रखना, पूछा हुआ क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सांख्यिकी विभाग या राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय, ठीक है। अवतल लेंस में, अवतल लेंस से हमेशा निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिबिंब प्रतिबिंब बनता है? तो अवतल लेंस से हमेशा ना आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है। अवतल लेंस से हमेशा आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है। नेक्स्ट चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है बोला गया है, सही सुमेलित युग्म ढूंढना है। रेटिनॉल जीरोप्थेमिया जीरोप्थेमिया हो गया, टोकोफेरॉल बेरी बेरी हो गया, साइकोकोबालामिन हो गया एनीमिया का, और एल्केप्सीफेरॉल हो गया रिकेट्स का। तो 148 का सही आंसर हो जाएगा बी। बी मतलब कौन सा, टे, टेकोफेरॉल बेरी बेरी सही सुमेलित नहीं है, क्योंकि berry berry vitamin B one के ऐसे होता है I think, ठीक है। तो ये सही सुमेलित नहीं है, ऑप्शन बाकी सही है, ठीक है। मध्य प्रदेश के किस दिशा की ओर छत्तीसगढ़ है? तो मध्य प्रदेश के किधर है छत्तीसगढ़? मध्य प्रदेश के मध्य, आप देखिए मध्य प्रदेश के दक्षिण पूर्व में है हमारा छत्तीसगढ़, है ना, दक्षिण पूर्व में। निम्नलिखित में किन राज राजवंशों के प्राचीन काल में राज छत्तीसगढ़ में शासन किया, मतलब कौन कौन से राजवंशों ने छत्तीसगढ़ में शासन किया बोला गया है, है ना, उनके काल क्रम को चुनना है। राशि तुल्य वंश हो गया, राशि तुल्य कुल वंश हो गया, शरभपुरी पेश हो गया, नल वंश हो गया और चक्रकोट का नागवंश हो गया, ठीक है। तो एक तीन दो चार इसका सही आंसर होगा। एक तीन दो चार मतलब पहले राजश्री तुल्य हुए, फिर नलवंश, फिर शरभपुरी, फिर च, आ, कौन सा चक्रकोट, ठीक है। एक तीन दो चार ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो इस तरह से कुल 150 क्वेश्चन हमने आपके सब्जेक्ट वाइज डिस्कस किया। I hope कि सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की उसी इंपॉर्टेंट है। कोई भी क्वेश्चंस आपको इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस भी एग्जाम में देखे देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। चलिए तो फिर फिलहाल अब इस वीडियो में इतना ही। I hope कि सारी चीज़ें आप, सारे वीडियो, सारे क्लास आपको अच्छे लगे होंगे। वीडियो लाइक जरूर करते चलिएगा और चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए इस modalpaper को, इस क्लास को, ताकि उन लोग भी इनसे बेनिफिट ले सकें। और इसी तरह के और भी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.